सुप्रीम कोट ने दो साल देर से ही सही लेकिन बुल्डोजर चलाने की घटिया प्रथा के खिलाफ एक तीखी टिपडी की है और इसका बिल्कुल स्वागत होना चाहिए क्योंकि कोट ने सही कहा है कि आरोपी की सजा निर्दोश परिवार वालों को नहीं मिलनी चाहिए पर आखिर ये बुल्डोजर का पूरा बवंडर है क्या किसके उपर चलता है कब चलता है क्यों चलता है कौन निर्दारित कर रहा है हाउजिंग औन लैंड राइट्स नेटवर्क एचल आरेन का अनुमान है कि स्थानिये राज्य और केंद्र सरकारों ने दो हजार बाइस और तेईस में करीब डेर लाख घरों को बुल्डोजर से ढ़ा दिया था जिसके चलते गाउं देहात और शहर में करीब करीब साथे साथ लोग लाख लोग बेघर हो गए अतिक्रमर को रोकने से लेकर शहरी करण और आरोपी के खिलाफ हुए अक्शन जैसे कारण इसके लिए दिये गए लेकिन बहुत सारे सवाल है और पहला सवाल ये है कि ऐसा कैसे होता है कि किसी आरोपी का गर, दुकान, होटल अचानक अवैद हो जाता है एक ही दिन में अवैद निर्मार ढाये जाने की सारी प्रक्रिया भी पूरी हो जाती है क्या कोई ये पूछेगा कि कैसे पता चलता है कि निर्मार अवैद है असल में बुल्डोजर बरबरता का प्रतीक है कानून विवस्था की धज्जियां उडाता है और कोट का चहरियों पर एक कारारा तमाचा है अगर बुल्डोजर से ही न्याय करना है तो सारी न्याय पालिकाओं पर ताला लगा दीजे उनकी क्या जरूरत है ये मेरा बिलकुल मत है सवाल ये भी है कि अगर सरकारे बकैती में बुल्डोजर से कुछ लोगों के घर धरलने से ढाती है तो बाकी गुंडों के खिलाफ उनको साप क्यों सूंग जाता है एक आरोपी के घर पर बुल्डोजर चलेगा दूसरे पर नहीं चलेगा एक बस्ती उजडेगी दूसरे के सामने जाकर बुल्डोजर रुक जाएगा तो क्या आरोपी का धर्म ये निश्चित करता है कि बुल्डोजर कहां चलेगा सजा आरोपी को मिलनी चाहिए उसके घर के बाकी बेकसुरों को क्यों मिलती है बुजर्गों को बच्चों के सिर से क्यों चट और साया उठाया जाता है ये ठीक नहीं है और यही कोट भी कह रहा है बुल्डोजर चलाने जैसी घर कानूनी हरकते असल में अपराधी करते हैं चुने हुए मुख्यमंत्री नहीं इसलिए बुल्डोजर वाले बाबा और उनकी इस बरबरता की नकल करते हुए बीजेपी के तमाम कटपुतलिया प्रशासन कीजिए पाप नहीं क्योंकि घर हिंदू को हो या मुसल्मान का बनवाने में एक उम्र लग जाती है